Hello and welcome to Let's Crack UPSC CSE. My name is Pratik Nayak and I welcome you all on the largest YouTube platform for UPSC Civil Service preparation. नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Pratik Nayak है और मैं आपका स्वागत करता हूँ Let's Crack UPSC CSE के चैनल के ऊपर। As we are discussing NCERT topics, उसी को ही कंटिन्यूएशन आज के क्लास के अंदर कर रहे हैं और फिर से चैप्टर नंबर 5 का जो 1857 का Revolt था उसके ऊपर डिस्कस करते हैं। But as before proceeding forward, I like to introduce myself. जो ये platform के अंदर नए नए स्टूडेंट्स जुड़े हैं उनके बारे में थोड़ा बहुत, uh, उन, उनको, उनको मेरे बारे में थोड़ा बहुत बता देता हूँ। मैं पिछले 7 साल से पढ़ा रहा हूँ, ऑनलाइन ऑफलाइन स्टूडेंट्स को, बहुत सारे स्टूडेंट्स को गाइड भी किया हुआ है। खास करके मेरी जो सब्जेक्ट है वो हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर है, और वो सब्जेक्ट को मैं इनसाइड आउट पढ़ाता हूँ। ये जो सब्जेक्ट आप, आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप ज़रूर से, अ, हमको कांटेक्ट कर सकते हो regarding the Unacademy plus subscription, क्योंकि यहाँ Let's Crack UPSC CSE के चैनल के ऊपर मैं आपको NCERT पढ़ा रहा हूँ, but on the Unacademy plus I teach multiple, I would say courses that includes, uh, the foundation course for history and art and culture and world history and the post-independence India as well. In fact, Unacademy Plus आपको जानकारी होगी कि, uh, इंडिया का सबसे लार्जेस्ट लर्निंग platform है, जहाँ पे बहुत सारे educators, 80 से ज़्यादा educators और thousands and thousands and lakhs और lakhs of students मैं कहूँगा कि हमारे साथ ये platform के ऊपर जुड़े हुए हैं। इनफैक्ट, uh, uh, जो, जो Unacademy plus का जो platform है वहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट मैं आपके लिए करना चाहूँगा, वो है 3 मेगा बैचेस की, uh, शुरुआत हो रही है। अ, ये मेगा बैचेस शुरू हो गई है, अ, for the 3, uh, I would say courses. One is the mission 21, uh, दूसरा है लक्ष्य 2021 और तीसरा है एक्सपीडिशन 2021। अ, ये तीनों के तीनों, अ, अलग-अलग लैंग्वेज के अंदर कवर कराए जाएंगे। जैसे मिशन 2021 का पार्ट मैं भी हूँ, it is a bilingual course. दूसरा है लक्ष्य 2021 जो हिंदी के अंदर है, एक्सपीडिशन जो है वो इंग्लिश के अंदर है, और प्रीलिम्स और मेंस दोनों की तैयारी आपको इसके अंदर होगी। Unacademy प्लस के ऊपर अगर आप जुड़ना चाहते हो तो मैं कहूँगा कि आपको एक डेडिकेटेड मेंटरशिप मिलेगी, आपको इंडिया के फाइनेस्ट एजुकेशन, अ, के रिलेटेड जो भी टीचर्स है वो आपको पढ़ाएंगे और आपकी जो तैयारी वो घर पे बैठे-बैठे हो पाएगी। To take the subscription you are suppose to download the learners app और you can go to the website, और आप जब गेट Subscription के ऊपर क्लिक करोगे तो always go for 2 year subscription. The reason why 2 year subscription is because 2 साल के अंदर आपकी रॉक सॉलिड preparation हो जाएगी। तो as of now 2 year subscription, uh, 48,000 rupees के अंदर आपको अवेलेबल होता है, but if you use the code discount code PNLIVE तो आपको 43,200 के अंदर कंप्लीट हो जाएगा। उसी तौर के ऊपर 1 ईयर Subscription भी है, 40,000 रुपीज़ का है, बट यहाँ पे भी अगर आपने PNLIVE code use किया तो 36,000 के अंदर कंप्लीट हो पाएगा। Unacademy प्लस के ऊपर फायदा ये होगा कि आपको ये कोड कोई भी Subscription के लिए मदद करेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि खाली यूपीएससी को लिए, ये जो आपको टिकर के अंदर स्क्रॉल दिख रहा है PNLIVE, you can use it for any courses, but if you want to.
like no interact with me and come my come and join my classes, तो मैं कहूँगा कि आपको UPSC CSE का Subscription लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक Unacademy प्लस के बारे में हो गया। दूसरा ये है कि इसमें आपको हर एक सब्जेक्ट्स का कवरेज मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि खाली मेरे ही कोर्सेज आप अटेंड कर पाओगे, you will be able to attend the courses of all the educators. तो उनके जितने भी एजुकेटर्स है 80 से ज़्यादा, उन सब के एजुकेटर्स के क्लासेस भी आप अटेंड कर पाओगे। live classes है, रिकॉर्डेड भी अटेंड कर पाओगे और इंक्लूडिंग टेस्ट सीरीज के साथ भी आपका पूरा कंसेप्चुअल प्लस फाउंडेशन की टीचिंग यहाँ पे कवर कराई जाएगी। खैर, Unacademy प्लस के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। मेरे दो कोर्सेज शुरू हो रहे हैं। एक तो वर्ल्ड हिस्ट्री के ऊपर जो थीमेटिक कोर्स है ट्वेंटी नाइन्थ में से शुरू हो गया है, आप जुड़ जाइए। आपको पिछले जो दो तीन सेशन अभी मिस आउट हुए उसके रिकॉर्डिंग मिल जाएंगे और live classes के अंदर आप कंटिन्यू कर सकते हो। दूसरा मेरा modren history को लेके 2021 की जो प्रीलिम्स है उसको लेके और मेंस जो है उसको लेके मेरा फाउंडेशन कोर्स शुरू हो रहा है। ट्वेंटी सेकेंड जून से ये कोर्स को मैं शुरू कर रहा हूँ, जिसको बहुत ही फाउंडेशन के साथ मैंने डिज़ाइन किया हुआ है। तो you are most welcome to join. Always use the code PNLIVE. Before proceeding further, हम लोग चैप्टर नंबर फाइव के ऊपर डिस्कस कर रहे थे और चैप्टर नंबर फाइव के अंदर मैंने आपको बताया था 1857 के अंदर Revolt हुआ। और अगर आप याद करोगे तो 1857 के Revolt का कारण भी हमने पिछले क्लास के अंदर पढ़ा था और मैंने आपको समझाने की कोशिश की थी कि 1857 के Revolt के पीछे कुछ कुछ पॉलिटिकल रीजंस थे। तो जब हमने पहला क्लास पढ़ा था तो हमने पॉलिटिकल रीजंस को पढ़ लिया है। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि पीजेंट्स के खुद के भी कारण थे और इंक्लूडिंग इंडिया की मिलिट्री जो ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना थी उसके भी खुद के रीजंस थे। Getting my point? हमने ये भी पढ़ा था कि 1857 का मैपिंग हमने पढ़ने की कोशिश की थी और कहाँ कहाँ पे Revolt होता है उसके इंपॉर्टेंट सेंटर्स को भी मैंने आपको कवर करा दिया था। आज के क्लास के अंदर देखने की कोशिश करते हैं कि जो हमारा भारत का कॉमन मैन है, जो कॉमन मैन है, मैं कहूँगा कि कॉमन पीपल ऑफ इंडिया है, how they use to perceive the British East India Company, वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को कैसे परसीव करते हैं, उसके ये टॉपिक को हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, तो बिफोर प्रोसीडिंग फर्दर हमने ऑलरेडी ये जो टॉपिक है उसको हमने कवर किया था कि कैसे इंडिया की सोसाइटी को, इंडिया के सोशल रिफॉर्म्स को बदलने की कोशिश की गई, इंडिया का जो कल्चर है, इंडिया का जो कस्टम्स है उसको बदलने की कोशिश की गई बाय द ब्रिटिश, और इन सब परिस्थितियों के कारण भारत के लोग काफ़ी बुरा लग जाता है उनको ब्रिटिश शासन पद्धति से, तो वो विद्रोह कर देंगे। अब देखिए, ये विद्रोह जब शुरू हुआ तो उस दौरान भारत के लोगों का जो परसेप्शन था वो कैसा था ईस्ट इंडिया कंपनी को लेके, जो ब्रिटिश रूल था उसको लेके, उसके लिए NCERT में बहुत इंटरेस्टिंग कहानी की गई है। दूसरा आप देखोगे तो NCERT के अंदर दो तीन पॉइंट यहाँ पे हमको मिलेंगे। एक तो पहला पॉइंट वहां पे उन्होंने हाईलाइट किया हुआ है कि कैसे ये म्यूटिनी रेबेलियन के अंदर कन्वर्ट हो गई। मैंने आपको ये बताया कि शुरू की थी सैनिकों ने, किसने शुरू किया था? हमारे सेना ने, ठीक है। तो अगर सोल्जर शुरू करते हैं तो सोल्जर्स जो चीज शुरू करेंगे उसे हम लोग कहते हैं सिपाही म्यूटिनी। क्या कहते हैं? सिपाही म्यूटिनी। तो सेना के अंदर सैनिकों ने विद्रोह कर दिया, बट उसके बाद उसको पब्लिक support जब मिलता है, क्या मिलता है? पब्लिक support जब मिलने की शुरुआत हो गई तो over a period of time this public support will result into popular rebellion. समझ में आ रहा है आपको? ठीक है। तो ये जो पॉपुलर रिबेलियन का कंसेप्ट है, पब्लिक support का कंसेप्ट है, उसको भी हम लोग आज के क्लास के अंदर देखने की कोशिश करेंगे और कैसे मेरठ में शुरू हुआ, दिल्ली और दिल्ली के बाहर इनफैक्ट और भी रीजन्स के अंदर कैसे फैल जाता है। खैर, अब आगे समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो चैप्टर है।
उसमें हमने ऑलरेडी सोशल रिफॉर्म्स के पर्सपेक्टिव को देख लिया है। अब देखने की कोशिश करते हैं कि how the common man used to think about the British rule, getting my point और नॉट। अब याद रखेगा कि कॉमन मैन का जो परसेप्शन है उसमें दो तीन लोगों के बारे में NCERT में दिया हुआ है, उनके बारे में पढ़ेंगे। एक तो पहले विष्णु भट्ट गोडसे, इनका नाम याद रखेगा। इनकी एक किताब है जिसका नाम है माझा प्रवास। देखें ना क्यों माझा प्रवास किसने लिखी थी, गेटिंग my point और नॉट। माझा प्रवास का मतलब है माय जर्नी, माय ट्रैवल, ठीक है। विष्णु भट्ट गोडसे वो ब्राह्मण हुआ करते थे, ऐसा NCERT कहता है, महाराष्ट्र के अंदर से, और वो और उनके चाचा नॉर्थ इंडिया के अंदर मथुरा की तरफ जाने की कोशिश कर रहे थे, गेटिंग my point और नॉट। और विष्णु भट्ट इनफैक्ट इसके बारे में अपनी जो किताब है माझा प्रवास उसमें लिखते हैं कि जब वो मथुरा जा रहे थे तो उनको वहां पे रास्ते में जानकारी मिलती है कि बहुत बड़ा विद्रोह हो गया है, गेटिंग my point और नॉट। और किसने किया था? सैनिकों ने विद्रोह किया था, सिपाही लोगों ने विद्रोह किया था। सिपाही कहते हैं ना हम लोग, तो सिपाही जो शब्द है ये तो आपको मिडिवल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर मिलेगा। तो ईस्ट इंडिया कंपनी जब पावर के ऊपर आई तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया कि ये सिपाही को सिपाही शब्द के साथ जोड़ दिया, गेटिंग my point, है ना। तो ये कॉमन मैन जो है वो देख रहा है कि सैनिकों ने जब विद्रोह किया, जब 1857 के अंदर रिवॉल्ट होता है, तो इनफैक्ट सैनिकों का क्या कारण था ये विद्रोह में पार्टिसिपेट करने का। तो विष्णु भट्ट गोडसे अपनी इंटरेक्शन जो उनके सोल्जर्स के साथ हुई थी उसमें लिखते हैं कि the English were determined to wipe out the religion of the Hindus and the Muslims. They had made a list of 84 rules and announced then the gathering all big kings in Calcutta, जहां पे इनफैक्ट सबको इकट्ठा किया गया था और उनके लिए एक नियम बनाए गए थे। They said that the kings refused to accept these rules and warned the English of dire consequences and massive upheaval if this are implemented. तो अंग्रेजों ने रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए थे, कितने थे? 84 रूल्स एंड रेगुलेशन थे, याद रखेगा, कभी-कभी क्वेश्चन यहां से भी निकल जाएगा। That the all that the kings all returned to their capital in great anger, all the big people began making plans. A date was fixed for the war of religion and the secret plan had been circulated from the cantonment in Meerut by the letters sent to different cantonment. मतलब क्या है कि ये प्लान्ड रिवॉल्यूशन था या प्लान्ड रिवॉल्ट था, इसके बारे में हमको जानकारी मिलती है जो विष्णु भट्ट गोडसे ने सैनिकों के साथ इंटरेक्शन किया था उसके बारे में बताया। विष्णु भट्ट गोडसे ने किताब के अंदर हमको यही हाईलाइट किया कि राजा जब कलकत्ता जाते हैं और अंग्रेजों को आ, उनके साथ डिस्कशन हुई थी इंडिया के जो किंग्स की, उसमें ये सब चीजों की जानकारी मिली कि यार कुछ भी करके हमको करना पड़ेगा, गेटिंग my point और नॉट। इसके साथ साथ इसके साथ साथ विष्णु भट्ट गोडसे के साथ साथ जब हम लोग बात करते हैं तो दूसरी बात हमको बात मिलती है वो है सीताराम पांडे की। याद रखेगा सीताराम पांडे की जब हम लोग बात करते हैं तो सीताराम पांडे करके एक ईस्ट इंडिया कंपनी के सोल्जर थे। तो आपको पूछ सकता है कि who is Sitaram Pandey, who is Sitaram Pandey, important name है। और ये सीताराम पांडे के बारे में हमको जानकारी मिलती है कि 1812 में उनका रिक्रूटमेंट हुआ था, बंगाल की आर्मी के अंदर उनका रिक्रूटमेंट हुआ था और 1860 में वो रिटायर्ड हुए। अब देखिए खासियत क्या थी, और इसकी खासियत ये है कि सीताराम पांडे का कंट्रीब्यूशन ये है कि उन्होंने अंग्रेजों को मदद की थी। He help the British to suppress the rebellion through his own son was a rebel. मतलब क्या होता है समझने की कोशिश करो कि सीताराम पांडे ईस्ट इंडिया कंपनी के सैनिक थे, उनके बेटे ने खुद ने विद्रोह किया था, बट उसके बावजूद भी वो ब्रिटिश को मदद कर रहे थे। इनफैक्ट उसके अंदर एक फैक्चुअल डेटा मिलता है कि he was killed by the British in front of his own eyes. उसके बेटे को मार दिया जाता है, उसके बावजूद भी सीताराम पांडे की जब हम लोग बात करेंगे, जब हम लोग बात करेंगे तो इन इनफैक्ट सीताराम पांडे अंग्रेजों की मदद करते हैं। गेटिंग माय पॉइंट? तो सीताराम पांडे जो है, सीताराम पांडे ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम है फ्रॉम सिपोई टू सूबेदार। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? मतलब मैं सेना के अंदर सैनिक के रूप में इनफैक्ट एस्टेब्लिश किया गया था, याद रखेगा। The book name the book name was Sepoy to Subedar which was written by Sitaram Pandey. और सीताराम पांडे क्या बताते हैं कि भाई on retirement he was persuaded by his commanding official, एक, एक गोरा ऑफिशियल था जिसका नाम था नॉर्गेट, इसके नाम याद रखने की जरूरत नहीं। He completed the the writing in 1861 in Awadhi and Norgate translated in English. ठीक है, तो ये हिंदी के अंदर लिखी थी, अवधी भाषा के अंदर लिखी गई थी। और इस तरह से सीताराम पांडे अपनी जो विचारधारा है, अपनी जो थॉट्स है, उसको पब्लिश कराने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो वो बताते हैं कि it is my humble opinion that the seizing of Awadh filled the minds of the sepoys with distrust and led them to plot against the government. Agents of the Awadh, uh, of Nawab also and the kings were sent all over India to discover the temper of the army. They worked upon the feelings of the sepoy, telling them how treacherously the foreigners have behaved towards the king. They invented on thousand lies and promises. तो अंग्रेजों के ऊपर उसने बहुत सारा दोषारोपण किया है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि the name of the book कौन सी किताब है? The name of the book is the Sepoy to Subedar. नाम याद रखेगा, the name of the book आपको पूछ सकता है कि ये सिपाही टू सूबेदार किसने लिखी थी और सीताराम पांडे कौन हुआ करते थे। अब देखो 1857 का रिवॉल्ट का जो पोस्टर बॉय इमेज बन के आती है वो किसकी आती है? मंगल पांडे की। पर मंगल पांडे अलग थे, सीताराम पांडे अलग है, दोनों पॉइंट आपको पता होना चाहिए। अब देखिए विद्रोह होने की शुरुआत होती है, विद्रोह होने की शुरुआत हुई और उसके बारे में सीताराम पांडे क्या लिखते हैं अपनी किताब के अंदर, उसको समझने की कोशिश करते हैं। It chance about the time that the sarkar sent parties of the men from each regiment to different garrison for the instruction of the new rifle. मतलब क्या किया सरकार ने, क्या किया कि उन्होंने जो जो बंदूक थी ना, मैंने आपको पिछले क्लास के अंदर भी बताया था, क्या नाम था बंदूक का नाम, एनफील्ड राइफल हुआ करती थी। तो एनफील्ड राइफल की जो गन हुआ करती थी, इनफैक्ट उसको पॉपुलर कराने के लिए इन्होंने एक रेजिमेंट के सेना को दूसरे रेजिमेंट के अंदर भेज दिया। ठीक है, the men perform the new drill for some time until a report got by some means or the others that the cartridge used for the new rifles were greased with the fat of cows and the pig. मैंने आपको कल के क्लास के अंदर भी बताया था या इसके पहले भी बताया था कि ये रिवॉल्ट की शुरुआत क्यों होती है। उसके पीछे का कारण ये था कि उस टाइम पे सैनिकों को जानकारी मिली कि उनको जो बंदूक दी गई थी उसकी जो कारतूस थी वो कारतूस को चबा के जब बैरल के अंदर लोड करना होता था तो वो बैरल के ऊपर जो कारतूस को जब लोड किया जाता था तो मुंह से जब चबाते थे और उसके ऊपर का जो कवर था वो गाय की चर्बी और सुअर की चर्बी से बना था। इसके लिए सैनिकों को लग रहा था कि हमारा रिलीजन कहीं ना कहीं आप देखेगा तो इंसल्ट हो रहा है, समझे आप लोग। ठीक है, तो in this condition Sitaram Pandey अपनी पर्सपेक्टिव के बारे में बताते हैं। Some man pointed out that in the 40 year service nothing has been ever done by the sarkar to insult the religion, but as I have already mentioned the sepoys mind has been inflamed by the seizure of the Awadh. Awadh नाम का स्टेट को इन्होंने ले लिया था और वहां के जो नेटिव लोग थे और इंक्लूडिंग सोल्जर्स थे उनको अच्छा नहीं लग रहा था। Interested parties were quick to point out that the great aim of the British was to turn out Turn us all into Christians, and they had therefore introduced the cartridge in order to bring this about, since both the Mohammedans and Hindus would be defiled by using it. मतलब ये है कि ईस्ट इंडिया कंपनी भारत के लोगों को क्रिश्चियनिटी में लाने की कोशिश कर रही थी, इंक्लूडिंग सोल्जर्स को लाने की कोशिश कर रही थी, और इसके कारण सोल्जर्स ने ये म्यूटिनी करने की शुरुआत की। ठीक है, तो ये दोनों पर्सपेक्टिव के अंदर याद रखेगा, सीताराम पांडे और विष्णु भट्ट, इन दोनों के ओपिनियन क्या थे और क्यों ये लोग रिवॉल्ट करते हैं, इन दोनों की पॉइंट आपको पता होनी चाहिए। किताब का नाम याद रखिएगा, the name of the book is from Sepoy to Subedar, written by Sitaram Pandey. खैर, अब आगे चलते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि ये रिवॉल्ट कैसे होता है। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट. अब आप समझो कि NCERT क्या-क्या चीजें बताती है 1857 के रिवॉल्ट के बारे में। ये बताती है कि though the struggles between the rulers and the ruled are not usual, unusual नहीं है, मतलब होता ही है, प्रजा और राजा के बीच में कभी-कभी छोटा-मोटा संघर्ष चलता रहता है। Getting my point और नॉट. बट इस तरह से जो एक पॉपुलर रेजिस्टेंस के रूप में उभर गया, पॉपुलर रेजिस्टेंस समझ में आता है आपको, जब लोग इकट्ठे होते हैं, सब लोग डिसाइड करते हैं कि हम लोग है ना अंग्रेजों को भारत से भगा देंगे, उसको पॉपुलर रेजिस्टेंस के बारे में बताते हैं। और उसके कारण क्या होता है कि स्टेट की जो अथॉरिटी थी, अंग्रेजों की जो राज्य व्यवस्था थी, वो टूट जाएगी, उनके ऊपर बहुत बड़ा एक इंपैक्ट क्रिएट किया जाएगा। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट. हाँ, तो ये सब कंडीशन के अंदर हमको जानकारी मिली कि भारत के अंदर बहुत सारे लोग ऐसा थे जो चाहते थे और जो सोचते थे कि हमको हमारे जो कॉमन एनिमी है उसके सामने खड़ा होना चाहिए। अब कॉमन एनिमी कौन था उस टाइम पे, तो मैंने आपको पहले भी बताया, the British were the common enemy. क्यों? क्योंकि इंडिया के पीजेंट्स, इंडिया के लेबर, इंडिया के ट्राइबल क्लास, इंडिया के प्रिंसली स्टेट्स, इंडिया के बड़े-बड़े किंगडम्स, उन सब के सामने कहीं ना कहीं इन लोगों को गुस्सा था। समझे आप लोग? ठीक है। For such a situation to develop, people have to organise, communicate and initiative and display the confidence to turn the situation around. And ये कंडीशन शुरू होती है 1857 के अंदर। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट. और NCERT हमको बताती है कि company faced a massive rebellion in the month of May 1857। मैंने आपको बताया ये रिवॉल्ट कब शुरू हुआ था, टेंथ मई 1857 के अंदर ये शुरू हुआ था और कंपनी का जो प्रेजेंस था उसको हचमचा दिया। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट. शुरू कहां से होता है याद रखेगा कि मेरठ से शुरू होगा और मेरठ से शुरू होने के बाद भारत के अलग-अलग विस्तारों के अंदर ये फैल भी जाएगा। समझे आप लोग? ठीक है। इसके लिए जब इनफैक्ट ये रिवॉल्ट के ऊपर हिस्ट्री लिखा गया तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि it was the biggest armed resistance to colonialism. Colonialism का मतलब क्या होता है? साम्राज्यवाद के सामने भारत के लोगों ने पहली बार इनफैक्ट बंदूक उठाई थी। और इनफैक्ट बहुत सारे हिस्टोरियंस ये कहते हैं कि नाइनटीन सेंचुरी के अंदर इतना बड़ा विद्रोह पूरी दुनिया के अंदर नहीं हुआ था जो भारत के अंदर हुआ था। तो यू कैन इमेजिन कि ये विद्रोह कैसे चला होगा, किस तरह से भारत के लोगों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को जवाब देने की कोशिश की थी। अब किस तरह से ये विद्रोह की शुरुआत हुई उसके बारे में थोड़ा बहुत NCERT का पर्सपेक्टिव लेते हैं। NCERT के अंदर मैंने आपको पिछले क्लास के अंदर थोड़ा बहुत मैपिंग कराया था, अगर आपको याद होगा।
तो in the previous class I had discussed about the mapping, और मैंने आपको बताया था कि जब हमने मैपिंग किया था तो वेरी फर्स्ट लोकेशन जहां पे ये रिवॉल्ट की शुरुआत होती है वो है मेरठ था। याद आया आपको? ठीक है, मेरठ से वो दिल्ली जाता है, दिल्ली से फिर लखनऊ, कानपुर, झांसी, बरेली, फैजाबाद, ये पांच छह मुख्य जगह थी जहां पे आपका ये रिवॉल्ट फैलेगा। उसके सिवा इसकी नॉर्थ वेस्ट बॉर्डर हुआ करती थी। नॉर्थ वेस्ट बॉर्डर का मतलब है कि कहां तक उसका ज्योग्राफिकल स्प्रेड था। तो याद रखेगा कि NCERT सेंट्रिक अगर हम लोग ज्योग्राफिकल स्प्रेड देखते हैं तो हमको ये पंजाब के अंदर मिल जाएगा, सियालकोट वाला रीजन है, लाहौर वाला रीजन है, वहां मिलेगा। और यहाँ पे आपको नीमच और मऊ नाम की जगह मिलेगी। Mhow was a place in Madhya Pradesh, in fact Mhow is the place जहां पे बाबा साहब का जन्म हुआ था। एक्चुअली बाबा साहेब आम्बेडकर के जो फादर हुआ करते थे वो ब्रिटिश आर्मी के अंदर ही ऑफिशियल थे। He was also an official in the British army only, getting my point, है ना। तो ये कंडीशंस के अंदर हमको NCERT बताती है कि कैसे रिवॉल्ट हुआ। अब रिवॉल्ट कहाँ से शुरू हुआ, किस तरह से रिवॉल्ट शुरू हुआ, उसके बारे में थोड़ा बहुत डिस्कस करते हैं। रिवॉल्ट शुरू होता है मेरठ नाम की जगह से। अब कैसे शुरू हुआ उसको थोड़ा बहुत समझाता हूँ। और मेरठ के अंदर रिवॉल्ट होता है वो मई महीने के अंदर होता है, but before the revolt in the month of May, उसके भी पहले मार्च 1857 के अंदर मंगल पांडे की कहानी लिखी गई है। अगर आपको जानकारी होगी, मंगल पांडे की स्टोरी ये है कि मंगल पांडे को बोला गया था कि तुमको एनफील्ड राइफल यूज करना है। मंगल पांडे ने मना कर दिया कि साहब मेरा धर्म खतरे में है, मैं गाय की चर्बी वाला कोई भी कारतूस यूज नहीं करूंगा जो मेरे धर्म को खतरे में डाले। और मंगल पांडे ने जब उसको उसको यूज करने से मना कर दिया तो मंगल पांडे को कहीं ना कहीं ब्रिटिश ऑफिसर्स ने पनिश किया। तो मंगल पांडे जी को जब पनिश किया गया तो मंगल पांडे ने डिसाइड किया कि मैं अपने जो आला अधिकारी है, मेरे जो ऊपरी अधिकारी है, उनकी पिटाई कर दूंगा। तो उसके बाद उन्होंने फिर अपने ऊपर के बॉसेस थे उसके ऊपर अटैक किया और फिर अंग्रेजों ने मंगल पांडे को पकड़ा और उसके बाद फाइनली आप देखोगे तो उनको फांसी दे दी। याद रखेगा मंगल पांडे का रिवॉल्ट कहाँ पे हुआ था, तो रिवॉल्ट हुआ था at a place called as Barrackpore. Barrackpore कहाँ पे आया, तो ये आपके लिए लोकेशन बेस्ड मैपिंग है, याद रखिएगा बैरकपुर के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है किस तरह से शुरुआत होगी, ठीक है। तो मंगल पांडे का रिवॉल्ट हो, उसके बाद मेरठ के अंदर ये बात चली और मेरठ के अंदर मैंने आपको बताया कि जो नए कार्ट्रिज की बात थी, जो मैंने कारतूस के बारे में बताया था उसकी बात की, और ये जो कारतूस यूज करने का प्रश्न था उसको लेके काफी लोगों ने मना कर दिया। तो उस टाइम पे जो ब्रिटिश आर्मी की रेजिमेंट हुआ करती थी उसमें करीबन 85 के आसपास, कितने थे, 85 के आसपास सोल्जर्स थे जिन्होंने ये कारतूस यूज करने के लिए मना कर दिया, ये जो कार्ट्रिज थी यूज करने के लिए मना किया, और उसके कारण उनको 10 इयर्स की जेल दी गई, उनको कोर्ट मार्शल किया गया। इन दिस कंडीशन 9th मई के दिन जब ये जजमेंट आता है, कौन से दिन जजमेंट आया, the judgement was given on the month of 9th May 1857। और इसके कारण जब उनके सोल्जर्स को पकड़ा गया तो उनके जो साथी दोस्त हुआ करते थे, उनके जो मित्र हुआ करते थे, उनके जो पहचान वाले थे, वो सबके सब इनफैक्ट नाराज हो जाते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे सोल्जर्स को परेशान कर रही है, ईस्ट इंडिया कंपनी हमारे सैनिकों का शोषण कर रही है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने हमारे सैनिकों को जेल में डाल दिया है। We will not allow this kind of I would say the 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 rule of East India Company. और उसके कारण कुछ कुछ सोल्जर्स इनफैक्ट मेरठ के अंदर जो अपने 85 सोल्जर्स को पकड़ के रखा था उनको छुड़वाने के लिए पहुँच जाएगी और उसके बाद रिवॉल्ट की शुरुआत करेगी। तो ये रिवॉल्ट होता है टेंथ में 1857 के दिन, रिवॉल्ट होता है टेंथ में 1857 के दिन, बट उसके पीछे का कारण आपका एनफील्ड राइफल की ही एक पर्सपेक्टिव मिलेगा। गेटिंग अ पॉइंट और नॉट? अब देखो यहाँ से हमको तीन चार चीजें समझनी है कि ये रिवॉल्ट कैसे फैलता है, how the revolt will be expanding, how the revolt will be spreading. याद रखेगा ये रिवॉल्ट मेरठ से फिर दिल्ली की तरफ जाएगा। तो मैंने आपको बताया the very first location is Meerut. अब यहाँ से क्या क्वेश्चन बन सकता है, what kind of questions can be asked in this point, तो उसके ऊपर थोड़ा बहुत आपको समझा देता हूँ। The first question that can be asked is from the location perspective. समझ में आ रहा है आपको? तो आप अपनी नोट्स को बनाते रहिएगा। लोकेशन पर्सपेक्टिव में आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि रिवॉल्ट जब हुआ, when the revolt will take place, तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लोकेशंस के अंदर ही रिवॉल्ट होगा। होगा कि नहीं होगा दोस्त? तो जो भी इंपॉर्टेंट लोकेशंस के अंदर आपका जो रिवॉल्ट होता है उसमें आपको पूछेगा कि सबसे पहला कहाँ पे हुआ था, तो the first epicentre was Meerut. और मेरठ से ये लोग दिल्ली की तरफ चले जाते हैं। कहाँ चले जाते हैं? दिल्ली की तरफ चले जाएँगे, ठीक है। तो इन दिस कंडीशन NCERT के अंदर क्या-क्या चीजें लिखी गई उसको बताता हूँ। From Meerut to Delhi they attacked and killed the British officials. उनके सामने जो भी गोरे लोग थे, अंग्रेज थे, उनको मारा गया। They captured the guns and ammunition and set the fire to the buildings and properties of the British officer and declared the war on the Firangis. अब देखो फिरंगी किसे कहते हैं, तो जो गोरा रंग होता है मूलभूत रूप से आप देखोगे तो उनके लिए शब्द है रंगी, फिरंगी, ठीक है। तो foreigners, the term reflects an attitude of the contempt. हाँ ठीक है, तो अंग्रेजों के लिए ये शब्द यूज किया गया था कि ये फिरंगी लोगों ने हम लोग को परेशान करके रखा है, उनको हम लोग कैसे भी करके भारत से निकाल देंगे, ठीक है। The soldiers were determined to bring an end to the British rule in the country, कि भाई कुछ भी हो जाए ये गोरे लोग को यहाँ से हटाना है। और इसके कारण जब मेरठ के अंदर रिवॉल्ट हुआ, ये मैप आपको दिख रहा होगा, मेरठ के अंदर ये रिवॉल्ट हुआ, ये रिवॉल्ट मेरठ के बाद तुरंत ही कहाँ चला जाता है? दिल्ली। अब क्यों चला जाता है? क्योंकि सोल्जर्स का मानना था, सोल्जर्स का मानना था कि अगर अंग्रेजों को हम लोग भगा देते हैं या ब्रिटिश रूल को एंड कर देंगे भारत के अंदर, तो ब्रिटिश रूल को एंड करने के बाद भारत के ऊपर कौन रूल करेगा? After ending of the British rule, who will rule over India? Getting my point or not? The soldiers had an answer to this question. और उन सबका मानना था कि जो मुगल बादशाह हुआ करते थे, कौन थे? बहादुर शाह जफर। मुगल बादशाह हुआ करते थे बहादुर शाह जफर, उनको हम लोग फिर से शहंशाह हिंदुस्तान बनाएँगे, उनको हम लोग भारत का राजा बनाएँगे। अब देखो बहादुर शाह जफर की स्टोरी क्या थी, तो मैंने आपको प्रीवियस क्लास के अंदर अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको बहादुर शाह जफर के बारे में बताया था और मैंने आपको वहाँ तक बताने की कोशिश की थी रिगार्डिंग द बहादुर शाह जफर। अगर आपको पिछली पॉइंट याद होगी तो मैंने आपको ये समझाने की कोशिश की थी कि बहादुर शाह जफर की जो स्टोरी है, बहादुर शाह जफर की जो स्टोरी है उसमें लॉर्ड डलहौजी ने इनफैक्ट परेशान करना शुरू कर दिया था। और लॉर्ड डलहौजी ने बहादुर शाह जफर को कहा था कि आपकी जो फैमिली है वो लाल किले के बाहर अब रहेगी या दिल्ली के अंदर कोई और जगह के ऊपर रहेगी। इनफैक्ट लॉर्ड कैनिंग करके जो गवर्नर था, ये दोनों का नाम याद रखेगा, उसने तो बहादुर शाह जफर के लिए ये डिसाइड कर दिया था कि वो आखिरी मुगल बादशाह होंगे और उसके बाद उनके जो भी वंशज आएंगे उनको युवराज कहा जाएगा, उनको शहंशाह हिंदुस्तान का टाइटल नहीं दिया जाएगा। समझे आप लोग? तो हमारे सैनिकों को लग रहा था कि भाई बहादुर शाह जफर एक बहुत ही आइडियल अथॉरिटी है, बहादुर शाह जफर एक बहुत ही आइडियल अथॉरिटी है जो हमारा रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं, जो हमारी चीजों को हाईलाइट कर सकते हैं। और इसी के कारण जब मेरठ के अंदर रिवॉल्ट होता है, मैं आपको उसका पर्सपेक्टिव बता रहा हूं, जब मेरठ के अंदर रिवॉल्ट हुआ तो हमारे सोल्जर्स ने डिसाइड किया कि will go to Delhi. Delhi के अंदर बहादुर शाह जफर को नींद से उठाया गया। उनके एक सेनापति थे बख्त खान, याद रखेगा क्या नाम था, बख्त खान। बख्त खान और बहादुर शाह जफर इन दोनों ने मिलके, या बख्त खान मेन मेन मैं कह सकता हूँ लीडर के रूप में थे। और 10 मई के रात को ये लोग निकले, दूसरे दिन सुबह दिल्ली पहुंचते हैं। दिल्ली के अंदर जो भी इनफैक्ट और भी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की रेजिमेंट्स, मतलब जो आर्मी की टुकड़ियां थी, उनको जानकारी मिली कि विद्रोह हो चुका है। और ये विद्रोह के परिणाम वश अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो बहुत सारे ब्रिटिश ऑफिशियल्स को दिल्ली के अंदर मारा गया, उनकी जो बिल्डिंग्स थी, उनकी जो प्रॉपर्टी थी उसको जला दिया गया। और फाइनली बहुत सारे सोल्जर्स एक बहुत ही मोटिवेट हो जाते हैं और लाल किले के ऊपर पहुंचते हैं। लाल किले के ऊपर पहुंचने के बाद बहादुर शाह जफर को उठाया जाता है और कहा जाता है कि हम आपको मिलना चाहते हैं, शहंशाह हिंदुस्तान हो आप। इनफैक्ट शहंशाह हिंदुस्तान उस टाइम पे एक ऐसी कंडीशन में थे जब वो सोच रहे थे कि करे तो करे क्या और बोले तो बोले क्या। बहादुर शाह जफर उस टाइम पे कंफर्म नहीं था कि वो भारत के अंदर ये जो रिवॉल्ट होता है उसकी लीडरशिप लेंगे। क्यों? क्योंकि बहादुर शाह जफर को डर लग रहा था कि I do not want to challenge the mighty British power, but the soldiers insisted that the Bahadur Shah Zafar should become the leader of us. Soldiers ने कहा कि साहब हम चाहते हैं कि हम आपके अंदर विश्वास रखते हैं कि आप हमको आज़ादी दिलाओगे अंग्रेजों से। आप समझिए कि आप, आप कहीं पे रिवॉल्ट कर रहे हो और आपने जिसको नेता बनाया है वो इंसान नेतागिरी लेने से मना कर रहा है। 1857 के अंदर भी यही हुआ। 1857 का रिवॉल्ट जब बड़ी मात्रा में फैला गया, जब उसको एक्सपांड किया गया, तो हमको जानकारी मिलती है कि इनिशियली बहादुर शाह जफर ने मना किया था, but over a period of time soldiers ने बहादुर शाह जफर को कहा कि तुम ही हो माता पिता, तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा, तुम ही हो, you are our only leader, we put full faith into your leadership abilities and we want you to take the leadership in this revolt of 1857। Getting my point और नॉट? राजा बहुत ही कमजोर थे, बहुत ही बीमार थे, ऑलमोस्ट 80-90 इयर्स की आसपास की एज कहा जाता है। उन्होंने कैसे भी करके इनिशियली पहले रिजेक्ट किया। रिजेक्ट करने के बाद ही started to accept the demand of the British, और ब्रिटिश, अ, अपने जो सोल्जर्स थे उसकी डिमांड को एक्सेप्ट किया। और उसके बाद बहादुर शाह जफर ने क्या किया, बहुत इंटरेस्टिंगली बताता हूँ। बहादुर शाह जफर ने इंडिया के जो भी किंग्स हुआ करते थे, जो भी रजवाड़े थे, उन सबको एक लेटर लिखा। लेटर के अंदर क्या लिखा बहादुर शाह जफर ने? बहादुर शाह जफर ने लेटर के अंदर उनको समझाया कि let us organise some kind of confederacy. Confederacy का मतलब क्या होता है, हमको एक संघ बना देना चाहिए to fight against the British. मतलब आप समझो कि बहादुर शाह जफर अब धीरे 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 पिक्चर के अंदर बढ़ रहे हैं।
उन्होंने डिसाइड किया कि अगर आप मुझे नेता बना रहे हो तो मुझे सबका सपोर्ट चाहिए। इंडिया के अंदर उस टाइम पे बहुत सारे छोटे मोटे किंगडम्स हुआ करते थे, वहाँ के जो देशी रजवाड़े हुआ करते थे, वहाँ के जो किंग्स हुआ करते थे, उन सब का सपोर्ट मुझे लेना पड़ेगा। और इसी के कारण बहादुर शाह जफर डिसाइड करते हैं कि I will be writing the letters to all the people. अब बहादुर शाह जफर ने सबको लेटर लिखे और धीरे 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 ये रिवॉल्ट कहाँ जाता है, अब धीरे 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 आप देखोगे तो ये रिवॉल्ट कहीं ना कहीं एक्सपांड होने की कोशिश करेगा। ठीक है, अब खासियत क्या है, what is the significance of this step. हाँ, याद रखेगा, बहादुर शाह जफर ने जो ये काम किया है, बहादुर शाह जफर ने ये जो काम किया है, why Bahadur Shah Zafar sent the letter, why Bahadur Shah Zafar, मैं आपको यहां से समझा देता हूँ, why Bahadur Shah Zafar send the letter और इन्होंने जो लेटर भेजा है उसका क्या सिग्निफिकेंस है, समझ में आया कि नहीं आया? तो NCERT क्या बताता है, NCERT क्या बताता है सिग्निफिकेंस के बारे में, उसको समझाता हूँ। The single steps taken by the Bahadur Shah Zafar had great implications. क्यों? क्योंकि भारत के ऊपर अगर आप देखोगे तो मुगल डायनेस्टी एक ऐसी डायनेस्टी जिसका सबसे बड़ा मैप था या साम्राज्य था, पर मुगल डायनेस्टी के सिवाय आपको बहुत सारे छोटे मोटे किंग्स मिलेंगे जो on behalf of the Mughal ruler वहां पे अपना साम्राज्य चला रहे हैं। मतलब क्या था कि दिल्ली के ऊपर तो मुगल बादशाह ही बैठेगा, दिल्ली के ऊपर तो मुगल बादशाह ही बैठेगा, पर दिल्ली के सिवा जो अदर एरियाज है वहां पे उनके ही अंडर में आने वाले जो किंग्स हुआ करते थे या मैं कहूंगा जो शासक हुआ करते थे, वो मुगल बादशाह के बिहाफ में या उन, उन, उनके सम्मान के लिए रूल किया करते थे और इनडायरेक्टली मुगल बादशाह को ट्रिब्यूट भेजा करते थे। ठीक है, और इन this condition हमको ये NCERT बताती है कि threatened by the expansion of the British rule, अंग्रेजों का जो साम्राज्य फैल गया था, many of them felt that the Mughal Empire could rule again, they would be able to rule their own territories once more under the Mughal authority. तो इंडिया के जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनको मुगलों से काफी नाराज, उनको उनको अंग्रेजों से काफी नाराजगी थी और उन्होंने बहादुर शाह जफर को सपोर्ट करने का निर्णय लिया क्योंकि उनको लग रहा था कि अगर ब्रिटिश रूल भारत में एंड होगा, बहादुर शाह जफर अगर फिर से मुगल राजा के रूप में उभर के आए तो हमारे लिए हमारा जो छोटा वाला किंगडम है वहां पे रूल करने का मौका मिलेगा। Getting my point और not? In this condition we find the revolt will take place. अब NCERT क्या बताती है, the British had not expected this to happen. अंग्रेजों ने कभी मन में भी नहीं सोचा था कि मुगल अथॉरिटी के अंडर के एक एक बड़ी छतरी बनाई जाती है भारत के अंदर और भारत के अंदर लोगों ने विद्रोह करने की कोशिश की। और इनफैक्ट उनको ऐसा लग रहा था कि ये जो कार्ट्रिज का मैटर है, कार्ट्रिज का जो मैटर है ना, मैंने बताया जो गोली थी, कारतूस थी, वो कारतूस को थोड़े टाइम के बाद सैनिक वैनिक का छोटा मोटा इशू होगा और उसको सॉल्व करा दिया जाएगा। बट पिक्चर बहुत ही खराब हो गया साहब, पिक्चर इतनी हद तक खराब हो गया कि बात मत करो। और इसके कारण जब बहादुर शाह जफर ने लीडरशिप ली तो रिबेलियन का जो कैरेक्टर है पूरी तरह से बदल जाता है। गेटिंग my point और नॉट? क्योंकि बहादुर शाह जफर एक मुगल अथॉरिटी थे, बहादुर शाह जफर को किंग शहंशाह हिंदुस्तान के रूप में गिना जाता था, उनकी एक खुद की एग्जिस्टेंस हुआ करती थी। और इसके कारण जब लोगों ने एक ऑल्टरनेटिव देखने की कोशिश की, NCERT क्या कहती है, often when the people see an alternative possibly they feel inspired and enthused. मतलब समझ में आता है कि नहीं आता है, जब आपको कोई एक लीडर मिलता है और जो कहता है कि तुम आगे चलो, मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं तुम्हें लीडरशिप दूंगा, मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा। और इसके कारण भारत के लोगों के अंदर एक मोटिवेशन क्रिएट हुआ और भारत के लोगों ने डिसाइड किया कि अब कुछ भी हो जाए हम लोग अंग्रेजों को भारत से निकाल देंगे। And this became the basis for the courage, hope and the confidence to act. मतलब क्या है कि आपके अंदर हिम्मत आती है, आपके अंदर एक जज्बा पैदा होता है, आपके अंदर एक उम्मीद जगती है कि यार बहादुर शाह जफर जैसा इंसान हमारे साथ बैठा है, कुछ होगा तो हम लोग उसके सामने लड़ने के लिए तैयार रहेंगे। बहादुर शाह जफर ने दिल्ली में उसकी अध्यक्षता की, बहादुर शाह जफर ने दिल्ली में उसकी अध्यक्षता की और धीरे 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 आप देखेंगे तो विद इन अ वीक, मतलब ये रिवॉल्ट हुआ टेंथ मई को, 10 से लेके 11 मई तक आते आते दिल्ली में फैल गया। And within a week the British were routed from Delhi. मतलब क्या होता है साहब कि एक हफ्ते के अंदर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो दिल्ली के अंदर एग्जिस्टेंस था वो इनडायरेक्टली खत्म कर दिया जाता है। Getting my point और not? In this condition we find कि दिल्ली का जो न्यूज है वो बाकी सारे रीजन्स में फैलता है कि भाई दिल्ली में ईस्ट इंडिया कंपनी को मार पड़ गया है और उसके कारण भारत के अलग-अलग रीजन्स में ये विद्रोह होने की शुरुआत होगी। Getting my point और not? Regiments after regiment mutinied and took off to join other troops at the nodal points like Delhi, Kanpur and Lucknow. Very important centers of the revolt of 1857. याद रखेगा तीन मुख्य मथक जहां पे दिल्ली, कानपुर, लखनऊ के रूप में आपको मिलेंगे। सैनिकों ने विद्रोह किया तो उसके बाद NCERT बताती है after them the people of the towns and the villages also rose up. Once the soldier revolted, the people of the villages and the towns also rose up. और उन्होंने भी मूलभूत रूप से वहां की जो इमीडिएट अथॉरिटी थी, वो चाहे लीडर्स होंगे, जमींदार होंगे या कोई भी किंग्स थे, उन सब के साथ सपोर्ट करना शुरू किया। Anyone who was fighting against the British, एक कोई भी इंसान जो अंग्रेजों के सामने लड़ाई कर रहा है उसको लोकल सपोर्ट आराम से मिल जाता था। और इस तरह से आप समझने की कोशिश करोगे तो भारत के अलग-अलग विस्तारों के अंदर, भारत के अलग-अलग विस्तारों के अंदर हमको जानकारी मिलती है कि अलग-अलग किंग्स ने, अलग-अलग राजाओं ने विद्रोह करने की शुरुआत की। अब कौन से राजा ने कहां पे विद्रोह किया है, विच किंग और which, uh, which political dynasty revolted in which region, तो उसके ऊपर से क्वेश्चन आ सकता है। याद रखेगा कि Nana Saheb, who was the son of the Peshwa Bajirao, the second Peshwa और द लास्ट पेशवा, जिनको कानपुर के अंदर भेज दिया गया था, उन्होंने डिसाइड किया कि भाई मैं रिवॉल्ट करता हूं और नाना साहेब ने खुद के अपने आप पेशवा के रूप में डिक्लेयर किया। अब नाना साहेब की स्टोरी क्या थी अगर आपको याद होगा तो नाना साहेब को डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत, अगर आपको याद होगा, under the doctrine of lapse Dalhousie ने कह दिया था कि तुम अडॉप्टेड चाइल्ड हो। क्या है? You are adopted person, and because you are an adopted person, I will not recognize you as the king of the Maratha or the Peshwa lineage. Getting my point or not? Nana Saheb Peshwa के रूप में अपने आप को एस्टेब्लिश करते हैं और नाना साहेब कहते हैं कि मैं इंडिपेंडेंट नहीं हूं, I am a governor under the Mughal king Bahadur Shah Zafar. क्या कहते हैं कि मैंने विद्रोह किया है पर मैं स्वतंत्र विद्रोह नहीं कर रहा हूं, मेरे जो नेता है वो दिल्ली के अंदर बैठे हैं। Getting my point? तो Kanpur became an important centre and Nana Saheb ने जो रिवॉल्ट किया उसमें दिल्ली के अंदर बहादुर शाह जफर को अपने नेता के रूप में माना। Getting my point? Nana Saheb ने रिवॉल्ट किया।
नाना साहेब के बाद धीरे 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 आप समझने की कोशिश करोगे तो अलग अलग लोगों ने अलग अलग सेंटर्स में रिवॉल्ट करने की शुरुआत की। किन किन लोगों ने रिवॉल्ट किया याद रखेगा तो लखनऊ के अंदर आपको एक एक जेंटलमैन का नाम मिलेगा जिनका नाम है बिरजिस कदर, याद रखेगा, ठीक है। तो Birjis Qadar was the son of the deposed Nawab Wajid Ali Shah. अगर आपको याद होगा तो लखनऊ का जो लास्ट रूलर था उनका नाम था वाजिद अली शाह, और ये वाजिद अली शाह को डलहौजी ने मिस गवर्नेंस के नाम के ऊपर क्या बताया था, मिस गवर्नेंस के नाम के ऊपर अनेक्स कर दिया था। डलहौजी ने कहा कि तुमको शासन चलाना नहीं आता है, you do not know how to run your state, और इसके कारण तुम्हारा स्टेट ले लेता हूँ। Getting my point. तो बिरजिस कदर, बिरजिस कदर जब इनफैक्ट रिवॉल्ट करते हैं तो वो अपने आप को नवाब कहेंगे, और उन्होंने भी बहादुर शाह जफर को अपना नेता माना। और वाजिद अली शाह की जो वाइफ हुआ करती थी, या बिरजिस कदम की जो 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 मैं कहूँगा कि वाइफ हुआ करती थी जिनका नाम था, सॉरी मदर हुआ करती थी बिरजिस कदर की, और वाजिद अली शाह की जो वाइफ हुआ करती थी जिनका नाम था बेगम हजरत महल, क्या नाम था? बेगम हजरत महल। उन्होंने भी लखनऊ के अंदर बहुत बड़ा रिवॉल्ट कर दिया। तो लखनऊ में हमको दो लोगों का नाम मिलता है। In Lucknow we find the names of two person. One was Wajid Ali Shah, क्या नाम था? वाजिद अली शाह। और वाजिद अली शाह के साथ साथ आपको दूसरा मिलेगा बेगम हजरत महल, क्या मिलेगा? बेगम हजरत महल। इन दोनों के पर्सपेक्टिव से जब हम लोग देखते हैं, इन दोनों के पर्सपेक्टिव से जब हम लोग देखते हैं तो हमको क्या जानकारी मिल रही है कि ये रिवॉल्ट अलग-अलग रीजन्स के अंदर होने की शुरुआत हो गई। लखनऊ में रिवॉल्ट हुआ, लखनऊ में रिवॉल्ट होने के बाद over a period of time we find the revolt will be spreading in different regions, और डिफरेंट रीजन्स में झांसी के अंदर रिवॉल्ट होगा बाय रानी लक्ष्मीबाई। अब लक्ष्मीबाई की कहानी क्या थी मैंने आपको प्रीवियस क्लासेस के अंदर पढ़ाया हुआ है, और मैंने आपको पॉलिटिकल रीजंस जब हमने इसका पहला लेक्चर देखा था उसके अंदर आपको यही समझाने की कोशिश की थी कि जब ईस्ट इंडिया कंपनी, जब ईस्ट इंडिया कंपनी की हम लोग बात करते हैं, when we talk about the East India Company, मैंने आपको ये समझाया था मूलभूत रूप से कि जो, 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 जो पर्सपेक्टिव के रूप में हम लोग बात करते हैं, when we talk about the perspective of the East India Company in India, तो East India Company in in fact जो uh, झांसी नाम का स्टेट को एनेक्स कर देती है, क्योंकि uh, रानी लक्ष्मीबाई के जो बेटे हुआ करते थे दामोदर राव, वो दामोदर राव को एक्सेप्ट नहीं किया गया था एज the king. तो उसके बाद रानी लक्ष्मीबाई ने कह दिया कि मेरी झांसी नहीं दूंगी। She joined Tatya Tope and I would say Nana Saheb. अब who was Tatya Tope? Tatya Tope was the general of Nana Saheb. ये दोनों के दोनों मराठास थे, इसके लिए इन्होंने भी डिसाइड किया कि हम भी रिवोल्ट कर देंगे। गेटिंग my point और नॉट? बहुत सारी लड़ाइयाँ होती है और ये लड़ाई के दौरान हमको ये जानकारी मिली कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो फाउंडेशन है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का जो फाउंडेशन है वो हचमचा जाता है, उनको बहुत बड़ा फटका पड़ने की भी शुरुआत होगी, ठीक है। So the British were greatly outnumbered, याद रखेगा क्या लिखता है NCERT, the British were greatly outnumbered by the rebelled forces, मतलब वो इतने कमजोर हो गए की और उसके कारण उनको बहुत सारी लड़ाइयों के बाद डिफीट किया जाता है, उनको परेशान कर दिया जाता है। और in this condition we find कि जब अंग्रेजों को बहुत सारी जगहों के ऊपर मार पड़ी, झांसी में मार पड़ी, कानपुर में मार पड़ी, इनफैक्ट लखनऊ के अंदर मार पड़ी, उसके कारण भारत के लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस आ गया। क्यों? क्योंकि पहली बार 1857 के अंदर हमको ये जानकारी मिली कि भारत के अलग-अलग रीजन्स के अंदर रिवॉल्ट हो रहा है और अंग्रेजों को अलग-अलग जगह पे मार पड़ रही है और इसी के कारण अवध वाले रीजन में बहुत बड़ा विद्रोह हो जाएगा। Getting my point? तो NCERT हमको बताती है कि अवध वाला जो रीजन है, खास करके यूपी एंड बिहार वाला रीजन, यहाँ पे मैक्सिमम सेंटर्स हुआ करते थे जहां पे ये रिवॉल्ट होता है। Getting my point? एक क्वेश्चन लिखा गया है, why did the Mughal emperor agree to support the rebels? ये मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ है, प्लीज रिवाइज द वीडियो, आपको पिक्चर क्लियर हो जाएगा। अब आगे समझने की कोशिश करते हैं कि धीरे-धीरे करके ये रिवॉल्ट कैसे फैला। तो मैंने आपको बताने की कोशिश की कि रिवॉल्ट शुरू हुआ था कहाँ पे, मेरठ से शुरू हुआ था। Let us do a mapping, मैं आपको लिखवा देता हूँ। मेरठ से ये रिवॉल्ट शुरू हुआ, मेरठ के बाद ये रिवॉल्ट कहाँ गया, दिल्ली। दिल्ली के बाद आप देखोगे तो हमको कानपुर के अंदर मिला, कानपुर के साथ साथ हमको लखनऊ के अंदर मिला, और लखनऊ के बाद अगर आप देखोगे तो हमको झांसी के अंदर भी देखने को मिल रहा है। Getting my point? ये रिवॉल्ट धीरे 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 अब देखोगे तो आपको दिल्ली, और दिल्ली के बाहर आप देखो तो आपको बरेली के अंदर भी मिल जाएगा, और बरेली से फाइनली आपको बिहार वाले रीजन के अंदर भी मिल जाएगा। ठीक है, तो वी फाइंड मल्टीपल सेंटर्स जहां पे रिवॉल्ट फैलता है। अब समझने की कोशिश करो कि रिवॉल्ट के अंदर कैसे लोगों ने इनफैक्ट विद्रोह किया था, उसके बारे में NCERT बताती है। In Delhi a large number of Ghazi, Ghazi का मतलब क्या होता है, रिलीजियस वॉरियर्स। इनफैक्ट ये गाजी नाम का जो शब्द है ये बाबर ने भी यूज किया था जब वो फाइट करने आया था इंडिया के अंदर in the battle of Panipat, और जब उसने राणा संगा के सामने खानवा किया था तभी वो कहेगा कि मैं धर्म युद्ध कर रहा हूँ। बहुत सारे जो मुगल बादशाह के जो सैनिक थे, जो मुस्लिम्स थे, जो इस्लाम को फॉलो करते थे, वो अपने आप को गाजी कहते और कहा कि हम लोग गोरे लोग को भारत से भगा देंगे। Getting my point और not? In this conditions Bahadur Shah Zafar को मदद करने के लिए एक इंसान उभर के आए जिनका नाम था बख्त खान। याद रखेगा, Bakht Khan was a soldier from Bareilly, but उन्होंने दिल्ली के अंदर अपनी लीडरशिप को प्रूव किया and indirectly he became the main authority and the power centre in Delhi. Getting my point? तो बख्त खान को दिल्ली के अंदर एक लीडर के रूप में एस्टेब्लिश किया गया, क्योंकि बहादुर शाह जफर तो काफी बीमार थे और वो बूढ़े भी थे, तो he could not continue with the rebellion directly by coming on to the grounds. Getting my point? So in this condition Bakht Khan ने दिल्ली के अंदर रिवॉल्ट किया। उसके बाद over a period of time Bihar के अंदर भी कुंवर सिंह नाम के एक जो जमींदार थे, कौन थे? कुंवर सिंह नाम के जो जमींदार थे, वो भी ये रिवॉल्ट करेंगे। अब क्यों करेंगे? तो कुंवर सिंह जमींदार थे और ईस्ट इंडिया कंपनी ने उनकी जमीन ले ली थी। अगर आपको याद होगा तो परमानेंट सेटलमेंट में जमींदार को राइट दिया जाता था कि they are the owners of the land. But जब हम लोग रैयतवारी की बात करते हैं तो रैयतवारी में धीरे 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 आपके ईस्ट इंडिया कंपनी ने किसानों के साथ से पैसा लेना शुरू कर दिया। हमने प्रीवियस क्लास के अंदर ऑलरेडी रैयतवारी के अंदर पढ़ाया था मैंने आपको, ठीक है, मैंने बहुत डिटेल में डिस्कशन किया हुआ है।
Please see the chapter number three of this playlist, आपको उसके अंदर से पिक्चर मिलेगा। और इसके कारण भारत के अलग अलग रीजन्स के अंदर रिवॉल्ट बढ़ता है और धीरे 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 करके ये रिवॉल्ट भारत के अलग अलग विस्तारों के अंदर भी फैल जाएगा। समझे आप लोग? अब इसके बारे में हमको क्या बताया गया है, NCERT क्या बताती है? तो ये रिवॉल्ट इतना फैल गया, इतना फैल गया, तो एक ऑफिशियल था जिसका नाम था कर्नल टाइटलर। याद रखेगा the name of the official, Colonel Tytler करके एक ऑफिशियल था जो 1857 के अगस्त महीने के अंदर एक टेलीग्राम लिखता है। टेलीग्राम आपको जानकारी होगी, लॉर्ड डेलहाउजी करके जो गवर्नर था उसने इसको इंट्रोड्यूस किया था। बाय द वे मैंने एक modren history के अंदर मैराथन सेशन लिया हुआ है, आप playlist के अंदर जाइएगा तो उसके अंदर लॉर्ड डेलहाउजी के रिफॉर्म्स के बारे में मैंने आपको समझाया हुआ है। ये तो NCERT पढ़ा रहा हूँ, वहां पे मैंने बहुत ही अप्लाइड हिस्ट्री को कवर किया हुआ है, ठीक है। तो लॉर्ड डेलहाउजी का एक जो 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 मैं कहूँगा टेलीग्राम था, टेलीग्राम तो मतलब डेलहाउजी ने उसको लॉन्च किया था इंडिया के अंदर, बट उस दौरान ये रिवोल्ट के अंदर एक कर्नल टाइटलर करके एक ऑफिशियल होता है और वो कहता है अपने कमांडर इन चीफ से कि our man are cowed by the number of opposite to them and the endless finding, every village is held against us, the zamindar have risen to oppose us. मतलब क्या है कि भाई हमारी लगी पड़ी है, हमारी वाट लग गई है, अंग्रेजों की हालत बहुत ही टाइट हो चुकी थी और इसके कारण ये रिवॉल्ट अब अलग अलग रीजन में फैल रहा है। उसी के ही कंटिन्यूएशन में बिहार तक ये रिवॉल्ट पहुंचा था। अहमदुल्ला करके एक इंसान का मेंशन किया गया है जिन्होंने मौलवी के रूप में रिवॉल्ट कर दिया in the region of Faizabad. कहाँ पे कर दिया? फैजाबाद के अंदर। क्यों किया? क्योंकि उनको लग रहा था कि ब्रिटिश रूल के आगमन के कारण जो मुस्लिम कम्युनिटी है, जो इस्लाम को फॉलो करने वाले लोग हैं, उनके अंदर बहुत सारे दूषण आ गए, उनके अंदर बहुत सारे, मैं कह सकता हूँ कि वो है ना आ, क्या कहते हैं, नेगेटिविटी आ चुकी है। और इसी के कारण हमको ये देखने को मिल रहा है कि ब्रिटिश रूल को ख़त्म करने के लिए, ब्रिटिश रूल को ख़त्म करने के लिए जो मौलवी अहमदुल्ला हुआ करते थे उनकी अध्यक्षता में फैज़ाबाद जो यूपी के अंदर अयोध्या वाला रीजन है वहाँ पे रिवॉल्ट होता है। And over a period of time ये अहमदुल्ला अपने सैनिकों की एक छोटी टुकड़ी बनाते हैं और लखनऊ के अंदर पहुंच जाएंगे। मतलब आप समझो कि कहाँ कहाँ इसका ज्योग्राफिकल स्प्रेड होता है। तो शुरू हुआ था दिल्ली से, मेरठ से, मेरठ से दिल्ली, दिल्ली के बाद आप आप देखोगे तो झांसी, कानपुर, बरेली, फैजाबाद, ये सब मुख्य मथक के रूप में उभर के आए। इनमें किन किन लीडर्स ने इसकी आगेवानी की थी या who were the main leaders, तो उनका नाम लिखवा देता हूँ आपको। अगर नाम पूछ सकता है, they can ask you the names. तो दिल्ली के अंदर याद रखेगा, दिल्ली के अंदर किसने लीडरशिप ली थी, तो Bahadur Shah Zafar, the Mughal king, took the leadership in the Delhi region. Jhansi के अंदर हमको कौन मिलता है? लक्ष्मीबाई मिलती है, लक्ष्मीबाई रानी के रूप में रिवॉल्ट करेगी। कानपुर के अंदर नाना साहेब मिलेंगे, कौन मिलेंगे? नाना साहेब। और उनके दोस्त हुआ करते थे Tantia Tope, Tantia Tope, getting my point और not. Maulvi Ahmadullah in the Faizabad, वो इनफैक्ट मौलवी हुआ करते थे, इस्लामिक स्कॉलर थे। उसके साथ साथ आप देखोगे तो लखनऊ के अंदर हमको कौन मिला, तो हजरत महल करके जो वाजिद अली शाह की वाइफ हुआ करती थी, उन्होंने भी विद्रोह किया। बरेली के अंदर हमको बख्त खान मिलते हैं, कौन मिलते हैं? बख्त खान।
और बख्त खान को मूलभूत रूप से आप देखोगे, बख्त खान को अगर आप मूलभूत रूप से देखोगे तो उन्होंने फिर दिल्ली में जाके जो बहादुर शाह जफर है उनकी भी मदद करने की कोशिश की, ठीक है। तो this are the places जहां पे आपकी रिवॉल्ट के मेन मेन सेंटर्स थे। इसके सिवा और भी रीजन से जब ये रिवॉल्ट फैल जाता है। NCERT में बहुत इंटरेस्टिंग फोटोग्राफ दिए गए हैं जहां पे लखनऊ के अंदर रेसिडेंसी, जहां पे ईस्ट इंडिया कंपनी का ऑफिशियल बैठा करता था, उसका घर बार को कैसे तोड़ दिया रिबेलियंस ने, इसके बारे में ये बहुत इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग इमेजेस और फोटोग्राफ आपको मिलेगा। Over a period of time East India Company decide करती है कि हमको अब इसके सामने लड़ना पड़ेगा और फाइनली ईस्ट इंडिया कंपनी ये जो रिवॉल्ट होता है उसको 1858 तक आते आते कब करेगी, 1858 तक आते आते by the 1858 we find the revolt will be ended. समझे आप लोग? तो रिवॉल्ट को एंड किया जाएगा, रिवॉल्ट को सप्रेस कर दिया जाएगा। अब कैसे सप्रेस किया जाएगा, किस तरह से सप्रेस किया जाएगा, उसके ऊपर अभी डिस्कस नहीं करता हूँ, बट उसके ऊपर नेक्स्ट क्लास के ऊपर आऊंगा तो डिस्कस करूंगा और वहां पे ही हम लोग मोस्ट प्रॉब्ली ये चैप्टर को कंक्लूड करेंगे with the conclusion of the following topics, जहां पे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कंपनी ने इनफैक्ट भारत के अंदर फाइट बैक किया। फाइट बैक का मतलब क्या है कि जो भारत उनके हाथ से छीन रहा था या जो भारत उनके हाथ से अब निकल रहा था वो फिर से उन्होंने भी कैसे भी करके लेने की कोशिश की। एंड फाइनली जब रिवॉल्ट होता है तो रिवॉल्ट होने के बाद कंपनी ने एक चीज़ को सीखा और डिसाइड किया कि इंडिया को अब कैसे बदला जाएगा और इंडिया में बहुत बड़े चेंजेस होंगे। इस तरह से 1857 के रिवॉल्ट को फाइनली कंक्लूड करेंगे एंड we find we find कि इस, इसका जो कंक्लूजन होता है वो यहाँ पे ही आपका एंड हो जाएगा। समझे आप लोग? ठीक है। तो ये जो कंक्लूजन का टॉपिक है, ये जो कंक्लूजन का टॉपिक है उसको यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। और 1857 के रिवॉल्ट के बाद क्या होगा, किस तरह के चेंजेस आएंगे और कैसे कंपनी फाइट करती है उसको नेक्स्ट क्लास के अंदर पढ़ेंगे। ये तो NCERT थी मेरे दोस्त। यही टॉपिक को 1857 का जो डायमेंशन है उसमें हिस्टोरियंस ने क्या कहा है, इंडिया के स्कॉलर्स ने क्या कहा है, इसको लेके जो अलग अलग पर्सपेक्टिव्स उभर के आते हैं उसके बारे में डिस्कस करूंगा। I am most welcoming you to join my plus course. I am starting on twenty second June, बाईस जून को ये कोर्स को शुरू कर रहा हूँ। एंड मार्क माय वर्ड्स, मेरे जितने भी स्टूडेंट्स मेरे साथ हिस्ट्री पढ़ के गए हैं उनको मैंने इतनी कमांड दिला दी है ये सब्जेक्ट के अंदर कि उनको आधी रात को भी अगर कोई कंसेप्चुअल क्लैरिटी के बारे में पूछता है तो they are very much clear कि ये रिवॉल्ट का डायमेंशंस क्या था। ये modren history की खासियत है कि इसमें आपको फैक्ट भी पढ़नी पड़ेगी, डेट्स याद रखनी है, पर डेट्स को आप रट्टा मारोगे तो आपके लिए बहुत ही, मैं कहूँगा कि लॉन्ग टर्म बेनिफिशियल नहीं है। Always grow from the conceptual learning, और वही मैं कराता हूँ, उसी के लिए मैं जाना जाता हूँ। I welcome you all to join my course on the modern Indian history and the national movement. In fact Unacademy plus के ऊपर आप आइए, मेरा वर्ल्ड हिस्ट्री का कोर्स भी आपको मिलेगा। और मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि Unacademy प्लस के ऊपर फायदा यही है कि एक Subscription आपको हर एक सब्जेक्ट को कवर कराता है। मतलब ऐसा नहीं है कि आप अगर Subscription लोगे On the Unacademy and you will be able to watch only my lectures. No, my friend, you will be able to watch the lectures of all the teachers, all the educators. मतलब कितने पढ़ाते हैं तो मैंने आपको बताया था 80 प्लस एजुकेटर्स पढ़ाते हैं, उन सब के sessions आप अटेंड कर पाओगे, उन सब के क्लासेस अटेंड कर पाओगे। और बेस्ट पार्ट ये है कि डाउट सॉल्विंग सेशन भी होता है, वहाँ पे वन टू वन इंटरेक्ट करके मैं स्टूडेंट्स के साथ डाउट भी सॉल्व करता हूँ, उनके लिए अवेलेबल भी रहता हूँ। तो मैं ज़रूर से आपको welcome करूँगा कि आप आइए हमारे platform के ऊपर, आपको डिसअपॉइंट नहीं करूंगा when it comes to history learning on the Unacademy Plus platform. Let us conclude the class today. हम लोग नेक्स्ट क्लास के अंदर जब मिलेंगे तो हम लोग डिस्कस करेंगे behind, uh, the ending of the revolt of 1857. And while taking the subscription, I'll, I'll always suggest कि you please take the 2-year subscription, use the code PNLIVE, save some money my friend. 43,200 के अंदर आपको complete package मिलेगा। दो साल तक जितने भी कोर्सेज लॉन्च होंगे उन सब के क्लासेस भी आप अटेंड कर पाओगे। और यहाँ पे ये क्लास को हम लोग कंक्लूड करेंगे। Like, share and subscribe to this platform and please do tell us in the comment section कि आपको ये लेक्चर्स कैसे लग रहे हैं। मैं आपको नेक्स्ट क्लास के अंदर मिलूंगा। Till then keep studying.